कोई वेक्ति दूसरे का अपमान क्यों करता है? क्या आपने कभी विचार किया है? वैसे तो हम भी बिना कारण बहुतों का अपमान करते हैं, हमारा अपना अपमान भी बहुत बार होता है. संसार का सारा वेवार एक दूसरे का अपमान करने पर टिका है, जैसे पती अपनी पत्नी का अपमान करता है, पिता अपनी संतानों का अपमान करता है, नौकरी देने वाला अपने नौकर का अपमान करता है, अर्थात जो भी बलवान है, वो निर्बल का अपमान करता है. यदि हम शक्ति मान हैं तो अपमान के बदले में लड़ाई करते हैं और यदि लड़ने की शक्ति नहीं होती तो हम अपमान सहे लेते हैं स्वेम को निर्बल और असाय मान लेते हैं हमें छोटे होने का एहसास होता है ऐसा प्रतीत होता है जैसे हमारी आत्मा कुचली गई हो किन्तु कोई किसी का अपमान क्यों करता है हम विचार कर रहे थे कि जब अपमान होता है तो मनुष्य को अपनी निर्बलता का एहसास होता है और निर्बलता का बोध मनुष्य को कुचल देता है वो अधिक से अधिक निर्बल बन जाता है अत्याचार सहने की आदत सी पड़ जाती है आत्म विश्वास का नाश हो जाता है और जब आत्म विश्वास नहीं होता तो मनुष्य शराब और जुए जैसे व्यस्नों में सुख ढूनता है मन से रोगी बन जाता है आखिर किसी भी मनुष्य की ऐसी दुर्गती कोई क्यों करता है अपमान करने वाला वास्तव में क्या सिद्ध करना चाहता है कभी गहराई से विचार किया है हम विचार कर रहे थे कि कोई भी मनुष्य किसी का अपमान क्यों करता है वास्तव में हम किसी का अपमान करते हैं उसकी निर्बलता सिद्ध करने के लिए ये बताने के लिए कि हम अधिक शक्ती मान हैं अर्थात वास्तव में अपमान करने वाला स्वैम अपने आपको शक्ती मान या बलवान सिद्ध करने का प्रयास कर रहा है अपमान करने वाला हकीकत में अपनी शक्ती से आश्वस्त नहीं है उसे अपनी शक्ती पर भरोसा नहीं है दूसरों को चुनौती देकर वो अपनी शक्ती पर विश्वास प्राप्त करने की कोशिश करता है क्या ये सच नहीं? हम बात कर रहे थे कि जब हम किसी का अपमान करते हैं तो वास्तव में इतना ही प्रकट करते हैं कि हमें अपने बल पर भरोसा नहीं हमें इस अंसार एक अविरत संघर्ष प्रतीत होता है कभी ना रुखने वाली एक जंग सी दिखाई देती है हम अपने निकट आने वाले सभी को प्रतिद्वन्दी मानते हैं फिर वो पती या पत्नी ही क्यों ना हो हमें निरंतर लगता है कि हमें अपनी शक्ती सिद्ध करनी होगी अन्यथा हमारा शोशन होगा हम किसी के गुलाम बन जाएंगे किन्तु क्या हमने कभी विचार किया है कि दूसरों को प्रती द्वन्दी अर्थात दुश्मन मानने के बदले कलीग मान ले हमारी सहायता करने वाले सहयोगी मान ले अर्थात दूसरे विक्ति को प्रेम करें तो उसका अपमान करना आवश्चक ही नहीं होगा किन्तु प्रेम करने के लिए आत्म विश्वास आवश्चक है जिसे अपनी शक्ति पर विश्वास नहीं वो प्रेम कर ही नहीं सकता अर्थात जिसका हृदे आत्म विश्वास से भरा होता है ना वो अपमान करता है ना अपमान को स्विकार करता है क्या इस सत्य नहीं? इस तत्य पर विचार अवश्य कीजेगा